विद्यार्थियों, आज हम लोग इस कड़ी में सैयद हैदर रज़ा द्वारा लिखित और मधु वी जोशी द्वारा अनुवादित पाठ आत्मा का ताप पढ़ेंगे और समझेंगे। लेकिन पाठ पढ़ने और समझने से पहले इस पाठ के शीर्षक पर विचार करना आवश्यक है। पाठ का शीर्षक है आत्मा का ताप, अर्थात चित्त की शक्ति, मन की ऊर्जा, क्योंकि मन की शक्ति के कारण ही रजा साधारण से असाधारण बन सके। यह पाठ साधारण व्यक्ति का असाधारण बनने की कहानी प्रस्तुत करता है। तो आइए सबसे पहले लेखक के बारे में जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर लेखक का परिचय क्या है और उनके जीवन के बारे में किस तरह की बातें हमें इस पुस्तक में बताई गई है। विद्यार्थियों, सैयद हैदर रज़ा का जन्म मध्य प्रदेश के बाबरिया गांव में हुआ था। उनकी स्कूली शिक्षा नागपुर, महाराष्ट्र में हुई थी। उन्होंने गोंदिया में ड्राइंग टीचर की नौकरी की। उन्होंने चित्रकला की शिक्षा नागपुर स्कूल ऑफ आर्ट और sir J J school of art Mumbai से प्राप्त की थी। उन्होंने भारत में अपनी कला की अनेक प्रदर्शनियां आयोजित की। इसके बाद 1950 ईस्वी में वे फ्रांसीसी सरकार की छात्रवृत्ति पर फ्रांस गए और वहां चित्रकला का अध्ययन किया। उन्होंने आधुनिक भारतीय कला को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रतिष्ठित किया। उन्हें कई पुरस्कारों से सम्मानित भी किया गया। आधुनिक भारतीय चित्रकला को वैश्विक स्तर पर पहचान दिलाने में जिन भारतीय कलाकारों का योगदान है, उनमें रजा का नाम प्रमुख रूप से हमारे सामने आता है। रजा की कला में भारतीय और पश्चिमी दोनों कला दृष्टियों का मेल दिखाई देता है। वे पश्चिम में रहकर वहाँ की कला बारीकियों का अध्ययन किया। वे ठेठ रूप से भारतीय कलाकार हैं।
बिंदु यानी डॉट उनकी कला रचना के केंद्र में है। उनकी कई कलाकृतियाँ बिंदु का रूपाकार नहीं है, बल्कि पारंपरिक भारतीय चिंतन का केंद्र बिंदु भी है। रजा की कला और व्यक्तित्व में उदात्त तत्व है। उनकी कला में रंगों की व्यापकता और अध्यात्म की गहराई है। इनकी कला को भारत सहित दूसरे देशों में भी सराहा गया है। Rudolf von Leyden, Pierre Gaudibert, Geeti Sen, Jacques Lance, Michel Beyer आदि ने रजा पर मोनोग्राफ भी लिखे हैं। प्रस्तुत पाठ आत्मा का ताप सैयद हैदर रजा की आत्मकथा का एक अंश है। इसका अंग्रेजी से हिंदी अनुवाद मधु बी जोशी ने किया है। इस पाठ में हैदर रजा के चित्रकला के क्षेत्र में आरंभिक संघर्षों और सफलताओं के बारे में बताया गया है। एक कलाकार का जीवन संघर्ष और कला संघर्ष, उसकी सर्जनात्मक बेचैनी, जुनून आदि चीज़ें इस पाठ में सहज रूप से उभर कर सामने आई है। इस पाठ से हम सभी को रजा की कठिनाइयों और संघर्षों से सीखने की आवश्यकता है और अपने जीवन में उतार कर उससे प्रेरित होने की भी आवश्यकता है। विद्यार्थियों, हम लोगों ने अभी लेखक के बारे में पढ़ा और समझा कि उनका जीवन किस प्रकार से था और अपने काम के प्रति वे कितने समर्पित थे। अब हम लोग इस पाठ के सार को पहले समझेंगे कि इस पाठ का सार क्या है। उसके बाद मैं थोड़ी चर्चा आपसे करूंगा ताकि आपको यह समझ में आ सके कि आखिर आत्मकथा पढ़ने से हमें किस तरह की प्रेरणा मिलती है। तो आइए पाठ के सार को पढ़ते हैं। पाठ का सार। सैयद हैदर रजा बचपन से प्रतिभावान थे। चूँकि उनके पिता रिटायर हो चुके थे, इसलिए उन्हें खुद नौकरी चाहिए थी। वे गोंदिया में ड्राइंग के अध्यापक हो गए।
महीने भर के अंदर ही उन्हें मुंबई के जेजे स्कूल ऑफ आर्ट में अध्ययन करने के लिए छात्रवृत्ति सरकार से मिल गई। लेकिन देर हो जाने के कारण उन्होंने दाखिला नहीं लिया। अगर वे दाखिला लेते तो उनकी उपस्थिति वहाँ कम हो जाती और उपस्थिति का प्रतिशत वे पूरा नहीं कर पाते, इसलिए उन्होंने वहाँ नामांकन नहीं लिया। लेकिन सरकार ने उन्हें वहाँ से दूसरी जगह नौकरी की पेशकश की, लेकिन रजा मुंबई में रहकर ही पढ़ाई करना चाहते थे। उन्हें मुंबई का वातावरण, वह शहर और वहाँ जो उन्हें मित्र मिले वे सब उन्हें पसंद आ गए। इसलिए उन्होंने मुंबई छोड़ना वाजिब नहीं समझा और वहीं रहकर आगे की योजना बनाने के लिए वे दृढ़ प्रतिज्ञ हो गए। मुंबई में उन्हें एक्सप्रेस ब्लॉक स्टूडियो में डिजाइनर की नौकरी मिली। कुछ ही दिनों में उनके काम से प्रभावित होकर स्टूडियो के मालिक श्री जलील ने उन्हें मुख्य डिजाइनर बना दिया। सुबह दस से शाम छः बजे तक काम करने के बाद वे पढ़ाई के लिए जाया करते और रात होते ही अपने भाई के एक परिचित एक टैक्सी ड्राइवर के घर सोने पहुंच जाते, जो रात को टैक्सी चलाया करते थे। बच्चों, आपको यह समझना होगा कि मुंबई में उस समय भी रहने को लेकर कितनी दिक्कतें थी और अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए मनुष्य को कहाँ-कहाँ समझौता करना पड़ता है, इससे बड़ा उदाहरण आपको और कहीं नहीं दिखाई देगा। टैक्सी ड्राइवर रात को टैक्सी चलाता था, जिसके कारण उसके कमरे उस समय खाली होते थे और इसलिए रजा रात को जाकर वहाँ सोया करते थे। लेकिन एक दिन एक हादसे में उस टैक्सी में किसी ने किसी व्यक्ति की हत्या करके रख दी थी। जो यह वारदात हुई, इससे वहाँ का माहौल बहुत ही खराब हो गया और ये घटना आकर जलील साहब को रजा ने बताया। जलील साहब को जब उन्होंने ये बातें बताई तो जलील साहब ने उन्हें अपने डिपार्टमेंट में ही उन्हें एक कमरा दे दिया और कहा कि तुम यहीं रहकर काम करो।
रजा वहीं रहने लगे और देर रात तक चित्रकारी करते रहते थे। परिणाम यह हुआ कि चार वर्ष के बाद 1948 में उन्हें बॉम्बे आर्ट सोसाइटी का स्वर्ण पदक मिला। आप सोच सकते हैं कि परिश्रम कभी व्यर्थ नहीं जाता है। अगर आप लगन से, मेहनत से परिश्रम करते हैं तो एक दिन वह समय जरूर आता है जब आपको सफलता प्राप्त होती है। इस सम्मान को पाने वाले वे सबसे कम आयु के कलाकार थे। दो वर्ष बाद उन्हें फ्रांस सरकार की छात्रवृत्ति मिल गई। उनके दो चित्र 1943 में आर्ट सोसाइटी ऑफ इंडिया की प्रदर्शनी में प्रदर्शित हुई। उन्हें वहां उद्घाटन में आमंत्रित नहीं किया गया था क्योंकि वे उस समय प्रसिद्ध नहीं थे। लेकिन द टाइम्स ऑफ इंडिया में कला समीक्षक रुडोल्फ वॉन लेडेन ने उनकी प्रशंसा की थी। उनके दोनों चित्र जो उस प्रदर्शनी में शामिल थे चालीस-चालीस रुपए में बिक गए। उनके काफी प्रशंसक बन गए थे। उसके बाद उनका काम दिन प्रतिदिन निखरता चला गया और 1948 में वे श्रीनगर गए और वहाँ चित्र बनाने में लग गए। वे फैसला कर चुके थे कि अब भारत में ही वे रहेंगे। उनके पास कश्मीर के तत्कालीन प्रधानमंत्री का आदेश पत्र था जिसमें उन्हें कहीं भी आने जाने की अनुमति दी गई थी और हर संभव सहायता करने को कहा गया था। कश्मीर में ही उनकी मुलाकात प्रख्यात French photographer Henri Cartier Bresson से हुई, जिनसे वे काफ़ी प्रभावित हुए। उन्होंने कहा, कार्तिये ब्रेसा ने उन्हें, कि चित्रों में रंग है, भावना है, लेकिन रचना नहीं है, यानी क्रिएटिविटी नहीं है। चित्र भी इमारत की तरह बनाया जाता है। आधार, नींव, दीवारें, बीम और छत, और तब जाकर वह टिकता है। बंबई लौटकर वे फ्रेंच पेंटिंग सीखने लगे।
1950 में फ्रेंच दूतावास के सांस्कृतिक सचिव से वार्तालाप के दौरान जब उन्होंने आत्मविश्वास से सारे सवालों के जवाब दिए तो वे इतने प्रभावित हुए कि उन्होंने रजा साहब को एक साल के बदले दो साल की छात्रवृत्ति दे दी। विद्यार्थियों, आपको यहाँ समझना पड़ेगा कि बातचीत की जो कला है वो मनुष्य को किस प्रकार से अवसर प्रदान करता है। यहाँ रजा और सांस्कृतिक सचिव की जो बातचीत हुई उससे वे सांस्कृतिक सचिव इतने प्रभावित हुए कि रजा को एक साल के बदले दो साल की छात्रवृत्ति दे दी। वे अपने देश के युवाओं को अक्सर प्रेरित करते रहते थे। रजा अपने रिश्तेदारों में, अपने जानने वालों में यो युवा थे जो अक्सर अपने काम को लेकर, अपने करियर को लेकर बेचैन रहते थे। उन्हें रजा अक्सर यह कहा करते थे कि अपने शक्ति को पहचानो, अपने भीतर अपने सच्चे मन से मेहनत करो। और उनका कहना था कि चित्रकला कोई व्यवसाय नहीं बल्कि अंतरात्मा की पुकार है। वे लोगों को अच्छे परिणाम के लिए अपना सर्वस्व लगाने के लिए कहते थे। रजा एक ऐसे व्यक्ति थे जो खुद तो परिश्रम करते ही थे, साथ ही अपने जानने वाले को भी परिश्रम, लगन और दृढ़ इच्छा शक्ति के महत्व को बताने से कभी भी पीछे नहीं रहते थे। वे चाहते थे कि सब लोग आगे बढ़े, परिश्रम करें और अपने जीवन में आगे बढ़े। विद्यार्थियों, अभी हम लोगों ने आत्मा का ताप पाठ के सार को समझा और साथ ही यह भी समझा कि आखिर रजा की प्रसिद्धि के क्या कारण थे। उन्होंने अपने अभावपूर्ण जीवन की शुरुआत की थी, कठिन परिश्रम किया था, कभी भी हार नहीं मानी और वे आगे बढ़ते गए। अब यहाँ प्रश्न यह उठता है कि इस पाठ का उद्देश्य क्या है, इस पाठ को पढ़ने से हमें किस प्रकार की दृष्टि प्रदान हो रही है। तो विद्यार्थियों, सबसे पहले यह एक आत्मकथा है और आत्मकथा में लेखक अपने भोगे हुए यथार्थ को बहुत ही सरलतापूर्वक हमारे सामने रखता है। हो सकता है कि लिखते समय लेखक अगर अत्यधिक भावुक हो जाता है तो कुछ चीज़ों को वो बढ़ा चढ़ा के भी लिख सकता है और ऐसा भी कभी हो सकता है कि उसे यह प्रतीत हो कि समाज उसके बारे में क्या कहेगा किसी बात को लेकर, तो किसी तथ्य को वह छुपा भी सकता है। लेकिन आत्मकथा को ऐसा माना जाता है कि लेखक के भोगे हुए यथार्थ का चित्रण किया गया है। हम जब किसी की आत्मकथा को पढ़ते हैं तो उसमें उस व्यक्ति के जीवन संघर्ष, उस व्यक्ति की सफलता, उस व्यक्ति के साथ जुड़ने वाले लोग, वहाँ की परिस्थितियाँ और उन परिस्थितियों में हार न मानने की जिद, इसको हम बहुत ही बारीकी से समझते हैं। तो इस पाठ के उद्देश्य पर जब हम विचार करते हैं तो हम देखते हैं कि जीवन में अगर सफलता मिलती है तो वह संघर्ष से ही मिलती है। संघर्ष के बिना सफलता मिल नहीं सकती। इसलिए हम सभी को अपने जीवन में संघर्ष को अपना लेना चाहिए और संघर्ष से कभी भी मुंह नहीं मोड़ना चाहिए। आपने रजा को भी देखा कि किस प्रकार से उनके पिताजी जब रिटायर हो गए तो हो सकता था कि वे अपने परिवार के आर्थिक स्थिति के कारण आगे की पढ़ाई ही जारी न रख पाते। हमारे देश में बहुत से ऐसे बच्चे हैं जिनके घर की स्थिति अच्छी नहीं होती तो वे पढ़ाई छोड़ देते हैं, लेकिन यहाँ हमें यह दृष्टि मिल रही है कि हमें किसी भी स्थिति में जब तक हमें अपने लक्ष्य की प्राप्ति नहीं हो तब तक हमें पढ़ाई नहीं छोड़ने की आवश्यकता है, चाहे उसके लिए जितना अधिक हमें संघर्ष करना पड़े। दूसरी बात इस पाठ में यह निहित है कि हमें परिश्रम और हार मानने की जिद हमेशा नहीं रहनी चाहिए। हम किसी चीज़ से हार मान जाएं ऐसा नहीं हो सकता। चाहे कितना भी कठिन परिस्थितियां हमारे सामने आए, चाहे जितना भी अवरोध आए। आपने देखा रजा के संदर्भ में कि वे जब मुंबई पहुँचे तो वहाँ उनका एडमिशन नहीं हुआ और उन्हें दूसरी जगह नौकरी भी मिल रही थी, लेकिन वे उन्होंने नौकरी अस्वीकार कर दी, क्योंकि उनके मन में कहीं न कहीं यह भाव था कि हमें अभी और सीखना है और हम एक अच्छा ड्राइंग के चित्रकार, एक कलाकार हम बनना चाहते हैं। इसलिए वे टैक्सी ड्राइवर के यहाँ भी रहे रात रात भर जग के काम किया, सुबह से लेकर शाम तक काम किया, रात को काम किया, कभी भी हारने और थकने का नाम उनके जीवन में नहीं था। इसलिए हम सभी को भी कभी हारना और थकना नहीं है। तीसरी बातें, रजा जिस तरह अपने सपने को पूरा करने के लिए लगनशील रहे, आपने देखा कि कश्मीर में फ्रेंच फोटोग्राफर ने उन्हें जो बातें सजेस्ट की, उस बात को उन्होंने बहुत ध्यान से सुना। आजकल हम लोग, हमें कोई कुछ बातें अगर बताता है तो हम हंसकर उस बात को टाल देते हैं, लेकिन अगर हम अपनी कमियों को पहचान लें और उसे लगन के साथ उस पर काम करें तो हम लोग भी रजा की तरह अपने जीवन में अपने सपने को पूरा कर सकते हैं। तो सपना पूरा करने के लिए जो सबसे प्रमुख चीज़ है वह है लगनशील होना। तो आपको भी लगनशील होने की आवश्यकता है। अगली बातें जो हम लोग इस पाठ से सीख रहे हैं कि हमेशा नया सीखने की चाह से ही कामयाबी मिलती है। देखिए, पुरानी चीज़ें बहुत सारे लोग सीख चुके हैं, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो बहुत लोगों को आता है। आप स्पेशल कब हो सकते हैं? आप स्पेशल तभी होंगे जब दूसरों से आप में अलग नया होगा। इसलिए कभी भी कहते हैं ना कि लीक पर वे चलें जिनके चरण हारे हैं, लीक पर मैं क्यों चलूं, मुझे अनंत पंथ प्यारे हैं। तो अगर हम अनंत पथ की ओर बढ़ना चाहते हैं, अमर्त्य अंक को प्राप्त करना चाहते हैं, तो हमेशा नए को गले लगाना होगा। भाषा, जाति, धर्म, संप्रदाय, वर्ग, इन सब के दीवारों से मुक्त होकर आगे निकलकर नया सीखने की चाह जहाँ रहेगी, उनके कदमों में ही फूल बिखर जाएंगे। और जहाँ हम इन चीज़ों के साथ जुड़कर अपने रास्ते को रोक लेते हैं, वही हमारी कामयाबी समाप्त हो जाती है। विद्यार्थियों, तो इस प्रकार पाठ का यह उद्देश्य है और हमें उम्मीद है कि आप इस उद्देश्य को ज़रूर अपने जीवन में शामिल करेंगे। विद्यार्थियों, अब मैं जरा सी पाठ की भाषा की बात आपसे करूं। बहुत अधिक इस पर बात करने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन फिर भी आपको यह समझना है कि यह एक आत्मकथा है और इसकी भाषा एकदम सहज सरल है, इसको समझने में कोई कठिनाई नहीं होती। हाँ, कहीं-कहीं विदेशी नामों का ज़रूर जिक्र है जिसे आपको हो सकता है याद रखने में या पढ़ने में कठिनाई हो, तो उसे आप दो से तीन बार, चार बार पढ़ेंगे, समझेंगे तो वह भी कठिनाई आपकी दूर हो जाएगी। कहीं-कहीं मुहावरे और लोकोक्तियों का प्रयोग है, उसे भी वह आपके जीवन का ही अंग है, इसलिए आपको उसमें भी कोई कठिनाई नहीं होगी, आप उसे भी बहुत अच्छे तरीके से समझ लेंगे। इस प्रकार इसकी भाषा बहुत ही अच्छी है और हम लोग इस प्रकार आत्मा का ताप पाठ को समझ समझ समझने का प्रयास किए हैं। विद्यार्थियों, पाठ को आप लोगों ने भली भांति समझा होगा, ऐसा मेरा विचार है। और अब हम इस पाठ के आधार पर आप लोगों के लिए पांच प्रश्न उच्च चिंतन पर आधारित लेकर आए हैं। तो आप इस प्रश्न को देखिए और समझिए और इसे हल करने की भी आप कोशिश करेंगे। पहला प्रश्न है, चित्रकला व्यवसाय नहीं अंतरात्मा की पुकार है। पाठ के आलोक में कथन का आशय स्पष्ट कीजिए। दूसरा प्रश्न है, रजा की जगह अगर आप होते तो क्या आप अपने सपने को पूरा कर पाते? और तीसरा प्रश्न है, जीवन में सफलता के लिए साहस, संघर्ष और जिद की भूमिका किस प्रकार से महत्वपूर्ण होती है? रजा के संदर्भ में आपको लिखना है। और चौथा प्रश्न है कि तुम्हारे चित्र में रंग है, भावना है, लेकिन रचना नहीं है। कथन में निहित भाव को स्पष्ट कीजिए। और अंतिम प्रश्न है, रजा को सेजा का काम देखने के लिए क्यों कहा गया होगा? विद्यार्थियों, तो मुझे उम्मीद है कि आपको यह पाठ ठीक से समझ में आ गया होगा और आगे फिर हम इस तरह से आप लोगों के समक्ष नए नए पाठ लेकर आते रहेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।